Hello everyone, welcome to my channel code story with Mike. तो आज हम अपने ग्राफ के playlist का वीडियो नंबर 35 करने जा रहे हैं और आपको पता होगा कि Graph Concepts & Qns का भी मेरा एक अलग से playlist है जहाँ पर मैंने कोर से समझाया है ग्राफ को। काफ़ी अच्छा फीडबैक उस पर मिला है, you can try that playlist also. मेरे playlist सेक्शन में आपको मिल जाएगा Graph Concepts & Qns। आज का क्वेश्चन हार्ड मार्क्ड है बट काफ़ी सिंपल और एलिगेंट कोड मैं लिख के आपको दिखाऊंगा डीएफएस का, और बहुत सिंपल से आपका intuition भी बिल्ड करूंगा कि आपको हार्ड बिल्कुल नहीं लगेगा। हमने अब तक ग्राफ में इतने क्वेश्चन बना रखे हैं कि ये क्वेश्चन हार्ड नहीं लगना चाहिए हमें, ठीक है। Leetcode नंबर 332, क्वेश्चन का नाम है Reconstruct Itinerary. ओके, GOOGLE ने पूछा है इस क्वेश्चन को, तो देखते हैं। देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि you are given a list of airline tickets where tickets I is equal to from and to represent the departure and the arrival airports of the of one flight है, ठीक है, एक फ्लाइट के बारे में ये दे रखा है। Reconstruct the itinerary in order and return it. Order में रिटर्न करना कि किस ऑर्डर में, अ, आपका Itinerary होगा, ठीक है। अब ध्यान देना, बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ पर समझाया हुआ है। All the tickets belong to a man who departs from J F K. जितने भी टिकट्स होंगे ना एग्जाम्पल में, वो एक बंदे के बारे में ही दे रखा है और वो बंदा हमेशा जे एफ के से ही स्टार्ट करता है ट्रैवल करना। तो अपना जो रिजल्ट होगा, जो आप पाथ प्रोवाइड करोगे, उसमें जे एफ के तो होगा ही होगा सबसे पहले, सबसे पहले यही होना चाहिए, उसके बाद बाकी जो आना होगा वो होगा, ठीक है। Thus the itinerary must begin with JFK, ठीक है। If there are multiple valid itineraries, ठीक है, you should return the itinerary that has the smallest lexico, lexical gra-, uh, order when read as a single string. वो भी अभी एग्जाम्पल से आपको पता चल जाएगा। मान लेते हैं मल्टीपल पाथ आपको मिलता है, तो आपको वो आंसर रिटर्न करना है जो कि लेक्सिकोग्राफिकली स्मॉलेस्ट पाथ फॉलो करे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल देखो यहाँ पर दे रखा है, एग्जाम्पल भी दे रखा है, जे एफ के से स्टार्ट किया, L G A has a smaller lexicographical order than J F K and L G B, क्योंकि देखो इसको ध्यान दो, ये एल जी ए है, ये एल जी बी है, ऑब्वियस है ना, एल और जी तो ठीक है सेम है, लेकिन ए पहले आता है देखो और बी बाद में आता है, इसीलिए अगर इस पाथ को देखोगे तो this path has smaller lexical order, ठीक है। You may assume all tickets form at least one valid itinerary, मतलब ये तो अज्यूम करके रख लो कि सारे टिकट्स जितना दे रखा है ना वो वैलिड तो ज़रूर होगा, कम से कम एक वैलिड Itinerary ज़रूर निकल कर आएगा, ऐसा नहीं है कि इनवैलिड दे रखा है, ठीक है। You must use all the tickets once and only once. देखो इनवैलिड का मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ कि मान लेते हैं बंदा दिल्ली से स्टार्ट करता है, ठीक है, और उसने टिकट खरीद रखा है मुंबई का, ठीक है, और फिर तो दिल्ली से मुंबई ऐसे एक पाथ दे रखा है और एक और दे रखा है, अ, मान लेते हैं कि, अ, चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ से मान लेते हैं एमपी मान के चल लो, कुछ भी मान के चल लो, ठीक है। तो देख रहे हो ये Itinerary आपको दे रखा है, तो ये वैलिड नहीं है, क्योंकि देखो दिल्ली से मुंबई गए, अब आप चंडीगढ़ कहाँ से जा पाओगे, कनेक्शन है ही नहीं, कनेक्टेड ही नहीं है, राइट। मतलब ऐसा कुछ भी एग्जाम्पल नहीं दे रखा होगा, मतलब एग्जाम्पल कभी गलत नहीं दे रखा होगा, ठीक है। और एक और चीज़, एक और एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। जैसे मान लेते हैं वो बंदा ए से स्टार्ट करता है, ए से बी जाता है, ठीक है, और ग्राफ कुछ ऐसा दे रखा है, मतलब जो इनपुट दे रखा है उसके हिसाब से हम ग्राफ तो बना ही देंगे, ठीक है। तो इस ग्राफ पे ध्यान दो, ठीक है, वो बंदा ए से स्टार्ट होगा, ए से बी जाएगा, बट ए से सी जा सकता है क्या? नहीं जा सकता है, तो सी बचा रह जाएगा, तो ये गलत हो जाएगा। ऐसा ग्राफ, ठीक है, ऐसा ग्राफ नहीं दिया रहेगा, हमेशा वैलिड इनपुट होगा, ठीक है। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं, यहाँ पर दे रखा है एम यू सी से एल एच आर एक एच दे रखा है, जे एफ के से एम यू सी एक एच दे रखा है, एस एफ ओ से S J C, L H R से एस एफ ओ। तो ये सारे टिकट्स हैं आपके कि इस बंदे ने कितने टिकट्स खरीदे हैं वो देखो। इस बंदे ने एक, दो, तीन, चार, तो इस बंदे ने कितने टिकट्स खरीदे मैं यहाँ लिख देता हूँ, नंबर ऑफ टिकट्स जो उसने खरीदे हैं वो है चार। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अब ध्यान दो यहाँ पर, इसको ग्राफ में कन्वर्ट करते हैं, एम यू सी से एल एच आर बना देते हैं, और क्या जे एफ के से M U C, J F K से एम यू सी, और क्या एस एफ ओ से एस जे सी, और क्या एल एच आर से एस एफ ओ, ठीक है। मैंने ग्राफ तो बना दिया, ओके। तो अब मुझे क्या करना है, मुझे इस बंदे को एक Itinerary प्रिपेयर करके देना है कि तुम ये ऐसे पाथ को फॉलो करना, पहले यहाँ जाना, फिर इस प्लेस में जाना, फिर इस प्लेस में जाना, वही बना कर देना है, ठीक है। तो इसका आंसर देखो क्या दे रखा है, पहले जे एफ के से ऑब्वियस है वो हमेशा जे एफ के से ही स्टार्ट करेगा, तो उसने स्टार्ट किया जे एफ के से, जे एफ के से और कोई ऑप्शन ही नहीं दिख रहा है, सिर्फ एम यू सी ही दिख रहा है, तो एम यू सी ही जाएगा। एम यू सी से और कोई ऑप्शन नहीं है तो एल एच आर जाएगा, एल एच आर से और कोई ऑप्शन नहीं है, सिर्फ एक ही ऑप्शन है S F O, S F O से सिर्फ एक ही ऑप्शन है एस जे सी। तो यही एक पाथ दे रखा था, सिंगल सिंगल पाथ, ठीक है, इसीलिए आ, हमारा डायरेक्ट आंसर निकल गया। सिंपल सा डी एफ एस मारेंगे आंसर निकल जाएगा। बट प्रॉब्लम में एक चीज़ ध्यान दो, वहाँ पर दे रखा था कि अगर मान लेते हैं जे एफ के से एक और पाथ होता, ठीक है, जे एफ के से अगर एक और पाथ होता, एम यू सी से, तो एम यू सी जाने का तो है यार, एक एल एच आर का भी होता, तो आप एम यू सी, ठीक है, एम यू सी और एल एच आर, इन दोनों में लेक्सिकल ऑर्डर में सबसे पहले कौन आता है, एल एच आर आता है। तो आप पहले एल एच आर को ट्राई मारोगे, ठीक है, जे एफ के से एल एच आर, उसके बाद एम यू सी आएगा ना, एल एच आर के बाद एम यू सी आता है, ठीक है, लेक्सिकल ऑर्डर में। तो एल एच आर में गए, ठीक है, चलो ठीक है, मान लेते हैं मैं एल एच आर में चला गया, ओके। एल एच आर से और कहाँ कहाँ जा सकते हैं, सिर्फ यही जा सकते हैं, यहाँ से सिर्फ यही जा सकते हैं, बट देखो ये बचा रह गया। तो लेक्सिकोग्राफिकली ब्लाइंडली फॉलो नहीं कर सकते आप, ठीक है, लेक्सिकोग्राफिकली फॉलो करो, ठीक है, बट आपको सारे सिटीज़ कवर भी तो करने हैं। मैंने देखो यहाँ लेक्सिकोग्राफिकली फॉलो किया, मुझे सारे टिकट्स, मैं तो सारे प्लेसेस विजिट ही नहीं कर पाया, तो मैं वापस से बैक ट्रैक करूँगा, नहीं भाई मैं लेक्सिकोग्राफिकली फॉलो तो कर रहा था बट पूरे सिटी कवर नहीं कर पाया, ठीक है। तो बैक ट्रैकिंग का मतलब क्या हुआ कि एल एच आर में ना जाके वापस से मैं अभी इस पाथ को एक्सप्लोर करूँगा, ठीक है, ये एक्सप्लोर कर लिया, कुछ नहीं मिला, अब वापस से यहाँ पर आ गया एम यू सी पे। ठीक है, एम यू सी से L H R, L H R से S F O, S F O S J C, फिर आंसर वो निकल आता। ठीक है, सारे सिटीज़ फिर विजिट हो जाते हैं। तो देखो मतलब आपको ध्यान क्या क्या चीज़ें देनी है। पहला कि भाई लेक्सिकल ऑर्डर में जाना, लेक्सिकल ऑर्डर में जाना if you have multiple options, multiple options. अगर मल्टीपल ऑप्शंस है तभी ना ऑब्वियस सी बात है उसको पकड़ोगे जो लेक्सिकली छोटा है। यहाँ पर देख लो मल्टीपल ऑप्शन आ गया था जे एफ के से, एक एम यू सी भी जा सकते हो एल एच आर भी जा सकते हो। तो मैंने एल एच आर पे गया क्योंकि वो लेक्सिकली छोटा था। But but if that does not give me the answer, मतलब Itinerary नहीं बना complete, then explore others, other options, है ना, एक्सप्लोर अदर ऑप्शंस। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। मतलब यहाँ पर मैं गया, आंसर तो मिला नहीं था, एम यू सी तो कवर ही नहीं हुआ था, याद है। तो फिर मैंने क्या किया, इसको हटा दिया। उसके बाद नेक्स्ट लेक्सिकोग्राफिकली छोटा कौन मिला, एक ही ऑप्शन बचा है एम यू सी, तो एम यू सी में मैं गया। ठीक है, फिर यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, एंड सो ऑन। ठीक है, तो ये दो चीज़ का आपको ध्यान देना है कि ठीक है लेक्सिकोग्राफिकली ऑर्डर में जाना है, ये तो समझ में आ गया। अगर आंसर मिल गया तो बहुत बढ़िया है, जो आंसर मिल गया वही मेरा पहला आंसर होगा, क्योंकि मैं लेक्सिकोग्राफिकली जा रहा हूँ तो जो मेरा आंसर मिला होगा पहले वही मेरा बेस्ट आंसर होगा। अगर वो नहीं मिल पाया वहाँ से आंसर, तब और जो, जो बाकी ऑप्शन है वहाँ एक्सप्लोर करो ना, वहाँ से भी आंसर मिल गया तो फिर वो मेरा आंसर होगा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दे के समझा देता हूँ दोबारा ये चीज़। जैसे मान के चलो कि अ, ये जे एफ के है, जे एफ के से ही आप हमेशा स्टार्ट करते हो ना, ठीक है, आप हमेशा इधर से ही स्टार्ट करते हो। ठीक है, अब देखो यहाँ से मान के चलो कि एक रूट है ए है, ठीक है, और यहाँ से मान के चलो एक रूट है बी, ओके, और यहाँ बी से भी एक रूट है जे एफ के में आने का। ठीक है, इसको ही मैं गोला बना देता हूँ। अब देखो ध्यान दो, ऑब्वियस सी बात है हमेशा स्टार्ट जे एफ के से ही करना है, ये तो आपको पता ही है। ठीक है, आपने जे एफ के से स्टार्ट कर लिया, ओके। अब जे एफ के से कहाँ कहाँ जा सकते हैं, जे एफ के से ए जा सकते हैं और बी जा सकते हैं, बट मैंने बोला था ना पहले लेक्सिकोग्राफिकली को ट्राई मारेंगे, तो पहले लेक्सिकोग्राफिकली में कौन आता है, पहले ए आता, तो पहले ए पर गया। ठीक है, मैं ए पर गया। ठीक है, अब देखो ए से तो मैं कहीं जा नहीं सकता, ठीक है, ए से तो मैं कहीं नहीं जा, कहीं नहीं जा सकता, मतलब मुझे, और ऑब्वियस से देखो मुझे पूरा सिटी में विजिट कर ही नहीं पाया, बी पे कहाँ जा पाया अभी तक। ठीक है, तो मतलब ए को मैं एक्सप्लोर नहीं करूँगा, वापस से बैक ट्रैक हो गया। देखो ए मैंने हटा दिया यहाँ से। अब देखते हैं तो और दूसरा ऑप्शन कौन था, बी ही था मेरे पास एक ऑप्शन। ठीक है, बी पर जाता हूँ। ठीक है, बी पर गया, ओके बढ़िया। ठीक है, बी के बाद कहाँ जा सकते हैं, बी के बाद वापस जे एफ के आ सकते हैं।
जे एफ़ के आ गया, ठीक है। जे एफ़ के से वापस देखो ए आ सकते हैं। अब देखो सारे विजिट हो गए, है ना। जे एफ़ के विजिट हो गया, बी विजिट हो गया, ए भी विजिट हो गया। और ध्यान दो जितने टिकट्स इस बंदे ने कटाए थे सारे टिकट्स यूज़ हुए हैं, और ऑब्वियस होना भी चाहिए था। टिकट वन यूज़ हुआ था, याद है, तभी तो बी तक गए थे। फिर टिकट टू भी यूज़ हुआ था, तभी तो वापस से जे एफ़ के आ गए। उस बंदे ने टिकट कटाया होगा ये वाला। उसके बाद ए पर भी चले गए, देखो टिकट थ्री भी यूज़ हो गया, ठीक है। तो ध्यान दो कितने नंबर ऑफ टिकट्स हैं, नंबर ऑफ टिकट्स कितने हैं, तीन टिकट्स हैं, राइट। और देखो हम सारे सिटीज़ विजिट कर चुके हैं, एक दो तीन चार। तो हमेशा ध्यान देना जो मेरा रिजल्ट आएगा ना पाथ, जो रिजल्ट आएगा, मतलब मैं लिख देता हूँ रिजल्ट पाथ, उसका साइज जो है वो हमेशा बराबर होगा number of tickets plus one के, ठीक है। हमेशा ऑब्वियस बात है यही होना ही होना है, क्योंकि देखो वो बंदा हमेशा जे एफ के से स्टार्ट करता है, वो जहाँ जहाँ के लिए टिकट कटा रहा है, मतलब वो एक एक सिटी के लिए कटा रहा है। जे एफ के से स्टार्ट किया, एक टिकट कर रहा है, ठीक है, तो बी पर चला गया, है ना, बी पर चला गया, तो टिकट नंबर वन यूज़ हो गया, ठीक है, यहाँ पर टिकट वन यूज़ हो गया। अब देखो वापस से बी से जे एफ के गया तो टिकट नंबर टू यूज़ हो गया। फिर देखो जे एफ के से ए गया तो टिकट नंबर थ्री यूज़ हुआ। तो देखो तीनों टिकट यूज़ हो जा रहा है, राइट। और एक एक्स्ट्रा कहाँ से आ गया, जे एफ के, क्योंकि उस भाई वो तो उधर से ही स्टार्ट कर रहा है ना, ठीक है। तो टोटल कितना हो गया, टोटल टिकट्स यूज़ हो गए और ये एक एक्स्ट्रा आ रहा है यहाँ पर, क्योंकि अब वैसे यही से स्टार्ट हुआ है। तो total number of tickets plus one के बराबर है रिजल्ट का साइज, हमेशा यही होगा। तो जब भी मुझे मिल जाएगा कि भाई रिजल्ट डॉट साइज अगर वो बराबर हो गया num of tickets plus one के, इसका मतलब क्या हुआ कि पक्का मैंने सारे सिटीज़ कवर कर लिए हैं लेक्सिकोग्राफिकली, ठीक है। लेक्सिकोग्राफिकली अगर स्टार्टिंग में ए नहीं मिल पाया था तो बी पर गए, बट नेक्स्ट बेस्ट मेरे पास बी ही था ऑप्शन ए के बाद, ठीक है। तो जब भी मुझे मिलेगा यहाँ पर कि रिजल्ट का साइज जो है num of tickets plus one के बराबर हो गया, ठीक है, num of tickets plus one के बराबर हो गया, मतलब पक्का मुझे मिल चुका अपना पाथ। मैं यहाँ से रिटर्न ट्रू कर दूंगा और हाँ अपने रिजल्ट में वो स्टोर भी कर लूँगा जो मैं पाथ बनाता आ रहा हूँ, ठीक है। पाथ जो बनाता आ रहा हूँ वो रिजल्ट में स्टोर कर लूँगा, ठीक है। ये पाथ बनता आ रहा था वो मैं रिजल्ट में डाल दूंगा। यहाँ तक क्लियर है? तो देखो बड़ा बड़ा सिंपल सा स्टोरी है, I don't मतलब देखा जाए तो जितना हमने ग्राफ कर लिया ना, इससे इसके हिसाब से ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। ये जो स्टोरी सुनाई है, अगर मैं अभी जस्ट आपको स्टोरी में को कोड में कन्वर्ट कर दूँ, कितना सिंपल दिखेगा ये। तो यार सबसे पहला स्टेप हमारा क्या होने वाला है कि ऑब्वियस सी बात है हमें ग्राफ बनाना पड़ेगा ना, मतलब ग्राफ याद करो कैसे बनाते थे, एडजेसेंसी लिस्ट से। अब एडजेसेंसी लिस्ट इस बार हमारा क्या है, देखो ध्यान दो, मैं यहाँ लिखता हूँ अनऑर्डर्ड मैप लेते थे हर बार, ठीक है। इस बार स्ट्रिंग नहीं, इस बार इंटीजर नहीं है, देखो स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग टू स्ट्रिंग है ना, तो मतलब मैं यहाँ क्या लिखूंगा, स्ट्रिंग ठीक है, और इसके नेबर क्या होते थे, वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग है, ठीक है। एडीजे, ये तो हर बार हमने हर ग्राफ क्वेश्चन में एडीजे बनाया है, तो सबसे पहला स्टेप हमारा यही होने वाला है, राइट। उसके बाद एडीजे में पॉपुलेट कर देंगे, एडीजे को पॉपुलेट करो जो आपको क्वेश्चन में दे रखा है, ये रहा यहाँ पर दे रखा था ना इनपुट में जो दे रखा है उसके हिसाब से पॉपुलेट कर दो। एम यू सी से एल एच आर जाएगा, मतलब एम यू सी से एल एच आर गया, ठीक है। उसके बाद जे एफ के से क्या गया, एम यू सी गया, एस एफ ओ से, एस एफ ओ से एस जे सी गया, और क्या है एल एच आर से एस एफ ओ गया। देख रहे हो, सिंपल सा एडजेसेंसी लिस्ट बन गया। और अगर एल एच आर से एक और कोई सिटी होता, मान लेते हैं एक्स वाई जी होता, तो यहाँ पर एक्स वाई जी यहाँ ऐड हो जाता, है ना। सिंपल सा ये मेरा, ये ए डी जे है मेरा सिंपल सा, है ना। तो सिंपल सा ए डी जे बना लेंगे, ए डी जे को पॉपुलेट कर लिया। उसके बाद ध्यान दो, मैंने आपको बोला था ना कि भाई जो मान लेते हैं, इधर देखो, यहाँ देखना ध्यान से, एल एच आर के सामने दो ऑप्शन है कि एस एफ ओ है और एक एक्स वाई जी है। तो किसके पास पहले जाना चाहोगे, जो लेक्सिकली पहले आता है। तो लेक्सिकली पहले कौन आ रहा है भाई, एस आ रहा है ना, S F O, S F O पहले आएगा, ठीक है। तो भाई इसका मतलब क्या हुआ कि आपको इसको सॉर्ट करना पड़ेगा। अगर सॉर्ट कर दोगे ना इन सबको तो लेक्सिकोग्राफिकली आप उसको कंसिडर करोगे ना, ऑब्वियस सी बात है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ ना कि जो ये जो होगा, हर मैप का जो वैल्यू होगा यहाँ पर, उसको सॉर्ट कर देंगे, ठीक है। सॉर्ट किसको करेंगे, एडीजे में जो नेबर्स है, है ना, नेबर्स है। क्यों भाई, क्योंकि मुझे लेक्सिकली उठाना है, लेक्सिकली, ठीक है, वो लेक्सिकली उठाना है, इसीलिए मैंने उसको सॉर्ट कर दिया। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो भाई अब जब सब ग्राफ बन ही गया तो अब बस हमें क्या करना है, सिंपल सा डीएफएस करना है ना, राइट, सिंपल सा डीएफएस। अब डीएफएस कैसे कॉल करेंगे भाई, कहाँ से तुम स्टार्ट कर रहे हो, हमेशा वो जेएफके से स्टार्ट करेगा। तो ये मेरा स्टार्टिंग नोड है, ठीक है। और मैं एक पाथ नाम का वेक्टर ले लेता हूँ, ठीक है। ये पाथ क्या है एक्चुअली में, वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग है ना, क्योंकि इसी में मैं अपने पाथ को बनाता चलूँगा, ठीक है, पाथ को बनाता चलूँगा। और अगर मुझे रिजल्ट मैं फाइनल पहुँच गया, सारे सिटीज़ मैंने कवर कर लिए, तो रिजल्ट नाम का एक ग्लोबल वेरिएबल रख लूँगा, उसमें मैं पाथ को असाइन कर दूंगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो, अब सिंपल सा डीएफएस देखो लिखेंगे तो डीएफएस पर ध्यान देना बहुत अच्छे से। डीएफएस बिल्कुल वैसे ही लिखेंगे जैसे स्टोरी समझाया गया था, ठीक है। मैं यहाँ पर डीएफएस लिख रहा हूँ, ठीक है, देखना ध्यान देना, ये मेरा स्ट्रिंग है, जेएफके से स्टार्ट किया ना, तो मैं यहाँ लिख दूँ फ्रॉम सिटी, ठीक है, फ्रॉम सिटी मतलब ये फ्रॉम है, यहाँ से मैं निकला हूँ, ठीक है। और पाथ मतलब ये वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग पाथ है, इसमें मैं अपना पाथ बनाता रहूँगा, है ना। बाई रेफरेंस भेजता हूँ ताकि बार बार कॉपी ना बने। ये बाई रेफरेंस भेजना ज़रूरी होता है, most of the time by reference ही कोशिश किया करो, तो क्योंकि बाई रेफरेंस भेजने से कॉपी नहीं बनती है, बार बार कॉपी बनने से टाइम लगता है, तो टाइम लिमिट एक्सीड एक्सीड भी होता है कई बार, तो मैं बाई रेफरेंस ही भेजता हूँ मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है। तो एम परसेंट लगा देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं। देखो ऑब्वियस सी बात है, अभी मैं फ्रॉम सिटी से हूँ, अभी पाथ बिल्ड करता हूँ, तो पाथ में डाल लेता हूँ ना इसको, path dot push underscore back, ये फ्रॉम सिटी जहाँ से मैंने स्टार्ट किया है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, बढ़िया। अब देखो मैंने बोला था ना कि सब कुछ आगे बढ़ने से पहले पहले तो ये चेक कर लो ना कि भाई आपका जो पाथ बना है उसका अगर साइज बराबर हो गया नंबर ऑफ टिकट्स के प्लस वन, ठीक है। और ये मैं आपको बड़े अच्छे से मैंने आपको समझाया है कि path dot size is equal to equal number of tickets plus one में ही क्यों मेरा आंसर आएगा। देखो यहाँ पर, यहाँ बताया था ना, यहाँ फिर से एक बार आपको रिवाइज करवा देता हूँ, ठीक है। याद करो बंदा पहले जे एफ के गया था, जे एफ के में तो था ही ऑलरेडी, जे एफ के से बी गया तो टिकट वन यूज़ हुआ, देखो यहाँ टिकट वन लिख दिया। बी से जे एफ के गया तो टिकट टू यूज़ हो गया, जे एफ के से ए गया तो टिकट नंबर थ्री यूज़ हो गया। तो देखो तीनों टिकट यूज़ हो गया, तीन टिकट यूज़ हो गया, और एक ऑलरेडी जे एफ के तो था ही यहाँ पर, क्योंकि जे एफ के से ही मैंने स्टार्ट किया है। तो तीन टिकट ये हो गया और प्लस वन, तो number of tickets plus one है ना, और रिजल्ट मतलब रिजल्ट का साइज़ वही होगा, ठीक है। तो मैं ये मैं लिख देता हूँ, अगर path dot size number of tickets plus one के बराबर हो गया तो रिजल्ट में इसी पाथ को स्टोर कर दो, ठीक है, इसी पाथ को स्टोर कर दो और भाई रिटर्न ट्रू कर दो, बोल दो कि भाई मेरा काम हो गया, मुझे पाथ मिल गया है और कोई पाथ हमें नहीं चाहिए, ये पहला पाथ मिला है लेक्सिकोग्राफिकली, ये बेस्ट है, मैं रिटर्न ट्रू कर दिया कि भाई हो गया। यहाँ पर मैं बूलियन मार देता हूँ, रिटर्न ट्रू कर रहे हैं कि पाथ हमें मिल चुका है, ठीक है। अगर नहीं मिलता, अगर नहीं मिलता तो ऑप्शन ट्राई करो, ठीक है। क्या क्या ऑप्शन है भाई, इस फ्रॉम एयरपोर्ट से कहाँ कहाँ जा सकते हैं, फ्रॉम एयरपोर्ट नहीं सिटी या जो भी है, एयरपोर्ट या सिटी जो भी है, इस फ्रॉम सिटी कहाँ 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 जा सकते हैं। देखो यहाँ पर मैं निकाल लेता हूँ क्या क्या नेबर है। Vector of string and N E I G H B O R S neighbours, ठीक है, A D J of from से है ना, from city, city I think airport दे रखा होगा, जो भी आपको मैंने वो लिख लेना, मैं एयरपोर्ट लिख लूँगा कोड करते वक्त, ठीक है। तो नेबर्स निकाल लिया, अब नेबर्स पे ट्रेड करते हैं, for int I is equal to zero, I less than neighbours N E I G H B O R S neighbours dot size I plus plus, ठीक है। सारे नेबर्स पे ट्रेड मारते हैं। अब देखो ध्यान देना, पूरा पूरा फोकस यहाँ पर रखो अभी अपना, ठीक है। देखो निकल निकाल लेते हैं कि नेबर कौन कौन से है भाई। यहाँ पर लिख दूँ टू सिटी, वो तो फ्रॉम सिटी थे ना, कहाँ कहाँ जा सकते हैं, टू सिटी निकालने चाह रहा हूँ अभी मैं। नेबर्स ऑफ आई, पहला सिटी मिल गया, ठीक है। और सिंस मैंने सॉर्ट कर रखा है तो लेक्सिकोग्राफिकली सबसे छोटा मिलेगा मुझे, ठीक है, लेक्सिकोग्राफिकली सबसे छोटा मिलेगा। अब देखो यहाँ बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है, पूरा फोकस यहाँ ध्यान दो। अभी यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ, एक एग्जाम्पल पे ध्यान दो। ये एक ग्राफ है, सेकंड एग्जाम्पल है Leetcode का, इसका मैंने एडजेसेंसी लिस्ट यहाँ पर बना दिया है, ठीक है। तो ध्यान दो, अभी मैं जे एफ के से मान लेते हैं मैंने स्टार्ट किया, ठीक है, जे एफ के से स्टार्ट किया। जे एफ के से ऑब्वियस है लेक्सिकोग्राफिकली सबसे पहला ए टी एल दिखा, ए टी एल पर गया, फिर ए टी एल से मैं देख रहा हूँ कि जे एफ के गया, ठीक है। तो जे एफ के से ऑब्वियस बात है जे एफ के पे जाऊँगा, फिर जे एफ के यहाँ पर है ना, वापस जे एफ के पे आऊँगा तो फिर से देखो ए टी एल मिल गया मुझे, तो क्या फिर से ए टी एल चले जाओगे क्या? नहीं ना, साइकिल में फंस जाओगे। ए टी एल जाओगे, फिर जे एफ के जाओगे, फिर जे एफ के, फिर ए टी एल, फिर जे एफ के, तो साइकिल में फंस जाओगे। तो मेरा पॉइंट पता है क्या है कि अगर आपने, देखो यहाँ पर ध्यान देना, अगर आपने जे एफ के यहाँ विजिट किया, उसके बाद देखो जे एफ के यहाँ पर थे, आप जे एफ के पर थे, आपने ए टी एल को विजिट किया है अभी, तो ए टी एल को अभी के लिए यहाँ पर से हटा दो, ठीक है, अभी के लिए हटा दो, क्यों? ताकि वापस फंस ना जाओ साइकिल में। अब ए टी एल पे आप यहाँ पर आ गए, बढ़िया, ए टी एल पर हो, ए टी एल से जे एफ के मिला, जे एफ के पे वापस गए आप, ठीक है। अब जे एफ के में देखो ए टी एल है नहीं, सिर्फ एस एफ ओ है, बढ़िया। अब आप एस एफ ओ पर गए, S F O, S F O पर गए। अब देखो ध्यान दो, लास्ट टाइम हमें इस जे एफ के को भी डिलीट कर देना चाहिए था, राइट, ठीक है। एस एफ ओ पर से ए टी एल गए, ठीक है, ए टी एल से कहाँ गए, यहाँ पर ए टी एल में देखो एस एफ ओ है, ठीक है, एस एफ ओ पर आ गए। यहाँ तक क्लियर है? तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ डिलीट करना ज़रूरी है ताकि आप साइकिल में ना फंस सको, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो मेरा नेबर्स है, है ना, N E I G H B O R S, neighbours dot erase, इस सिटी को इरेज कर दूंगा, है ना, टू सिटी, और वो किस इंडेक्स पर है, आईथ इंडेक्स पर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आईथ इंडेक्स को, आईथ इंडेक्स को इरेज कर देना यहाँ पर, ठीक है, इरेज कर दिया। अब एक्सप्लोर करो, वही मैं बोल रहा हूँ, है ना, इरेज कर दिया, अब एक्सप्लोर करो, ठीक है। तो एक्सप्लोर कैसे करते थे, सिंपली डी एफ एस कॉल कर दो, डी एफ एस क्या भेज रहे थे, टू सिटी भेज रहे थे, ठीक है, और पाथ भेज रहे थे। अगर वहाँ से ट्रू आ गया, देखो यहाँ पर, अगर वहाँ से ट्रू आ गया मतलब पक्का पाथ मिल चुका है, तो मैं इधर ही से रिटर्न ट्रू कर दूंगा, रिटर्न ट्रू, कि भाई ट्रू आ चुका है डी एफ एस से, हमें और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर ट्रू नहीं आया, ठीक है, देखो इरेज किया था, डी एफ एस मारा, अगर ट्रू नहीं आया तो जो इरेज किया था वापस से उसको डालना भी तो पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर देखो इरेज मारा, एक्सप्लोर किया। अब देखा जाए तो आप बोलोगे भैया ये तो दिख रहा है बैक ट्रैकिंग टाइप। यस, ये बैक ट्रैकिंग टाइप ही दिख रहा है और ये हमें ज़रूरत पड़ने पर ये करना पड़ गया, राइट, क्योंकि हम साइकिल में फंस रहे थे। इरेज किया इसको, ठीक है, एक्सप्लोर मारा और इरेज क्यों किया? ताकि साइकिल में ना फंसे, ठीक है। इरेज किया, एक्सप्लोर किया और वापस से यहाँ पर पुट बैक कर दिया, ठीक है। तो मैं वापस से नेबर्स डॉट इंसर्ट कर दूंगा आईएथ इंडेक्स पे, जिसको मैंने इरेज किया था, वापस से इंसर्ट कर दिया, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। तो अगर ये पूरा फॉर लूप चल गया और हमें पाथ नहीं मिल पाया तो ऑब्वियस सी बात है इस फॉर लूप से हम बाहर निकल जाएंगे। और जो स्टार्टिंग में हमने इसको पुश किया था, कोई काम का रहा ही नहीं बेचारा हमारे लिए वो, तो उसको वापस से हटा दो, path dot pop underscore back, वापस से हटा दिया उसको, और क्या। और लास्ट में रिटर्न फॉल्स कर देंगे कि भाई पूरा फॉर लूप चल गया और हमने एक बार भी रिटर्न ट्रू नहीं कर पाए, मतलब हमें पाथ कहीं मिला ही नहीं, तो रिटर्न फॉल्स कर दिया। दैट्स इट, इतना ही था, सिंपल सा स्टोरी था, उसको कोड में लिखा है हमने। यही होता है स्टोरी को समझ पाना, intuition को समझ पाना, ठीक है। मैंने आपको स्टार्टिंग में नहीं बताया कि भाई ये बैक ट्रैकिंग वाला पार्ट यहाँ करना पड़ेगा, इरेज किया फिर वापस से पुट बैक किया, ठीक है। क्यों नहीं बताया क्या? ताकि आप एग्जाम्पल से खुद पकड़ो। मुझे भी नहीं पता चला था एक बार में, मेरा जब एग्जाम्पल फेल हुआ ये सेकंड वाला, तब मुझे पता चल पाया कि हाँ भाई हम तो यहाँ साइकिल में फंस रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए बचने के लिए कि यही होता है बिल्ड करना सोल्यूशन, डायरेक्ट सोल्यूशन बताना is not a good option. Build करो, गलती करो, फिर सीखो। चलो जल्दी से कोड करते हैं। हाँ, इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देख लो, तो ग्राफ को ट्रेवर्स तो मार रहे हैं तो वी प्लस ई होता है ग्राफ का ट्रेवर्स सल, बट यहाँ पर आप ध्यान दो एक और चीज़ कर रहे हैं ना, यहाँ इरेज और पुट बैक भी कर रहे हैं, तो ये अलग से लीनियर ऑपरेशन है, ठीक है। तो ये क्वाड्रेटिक हो जाएगा हमारा, और इसको अप्रॉक्सीमेटली जो एजेस होता है वी और बराबर ही होता है अप्रॉक्सीमेटली, तो वी प्लस वी का होल स्क्वायर मान के चल लो, या फिर वी स्क्वायर इसको लिख सकते हो, ठीक है। मतलब क्वाड्रेटिक चला जाएगा आपका सोल्यूशन, ठीक है। वो आपको दिख रहा होगा ऐसा क्यों हो रहा है यहाँ पर, है ना। तो जल्दी से चलो कोड करते हैं और इसको फिनिश करते हैं। तो चलो जल्दी से कोड करना स्टार्ट करते हैं। मैंने बोला था कि हमें एडजेसेंसी लिस्ट बनाना पड़ेगा, ठीक है, और एक अपना रिजल्ट होगा, ठीक है, जिसमें मैं रिजल्ट भेजूंगा वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग, और नंबर ऑफ टिकट्स हमारे पास कितने हैं वो मैं यहाँ पर स्टोर कर लूँगा। देखो number of tickets will be equal to जितने टिकट्स मिले हैं मुझे, टिकट्स डॉट साइज, जितने टिकट्स मैंने लिए हैं, ठीक है। तो नंबर टिकट यहाँ साइन कर दिया, रिजल्ट मेरा रिजल्ट होगा, और ये मेरा एडजेसेंसी लिस्ट है, ठीक है। अब ध्यान दो, मैंने आपको क्या बोला था कि पहले स्टेप क्या था कि एडजेसेंसी लिस्ट को पहले पॉपुलेट करो, ठीक है। तो auto and V in T, sorry auto and T in tickets, ticket से निकालते हैं string of U is equal to T of zero String of V is equal to T of one, ठीक है। ए डी जे यू से जा रहे हैं वी में, push underscore back V, U से वी का वो टिकट दे रखा था, तो ये मैं, ये मैंने ग्राफ बना दिया। इसके बाद याद करो मैंने बोला था कि सॉर्टिंग करना पड़ेगा, सॉर्टिंग फॉर लेक्सिकल ऑर्डर, ठीक है। तो सॉर्टिंग कैसे करेंगे, मैप में ट्रेवर्स मारते हैं, for auto and edges in A D J, ठीक है। अब देखो सॉर्ट कर रहा हूँ किसको, बिगिन ऑफ, देखो एजेस में दो चीज़ें होती हैं ना, मैप में दो चीज़ें होती हैं, पहला की होता है, दूसरा वैल्यू होता है। तो वैल्यू सेकंड वाले पार्ट में होता है, एजेस डॉट सेकंड, है ना। सेकंड में याद है ये है होगा वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग होगा, राइट, उसको मैं, अ, सॉर्ट कर रहा हूँ लेक्सिकली, ठीक है, एंड एजेस डॉट सेकंड, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, बढ़िया, ये हमें समझ में आ गया। अब हमें, मैं लिख लेता हूँ वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग, पाथ एक लूँगा जिसमें मैं अपना पाथ बनाता चलूँगा जैसे जैसे मैं डीएफएस मार रहा हूँ। डीएफएस मारना स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले जेएफके से स्टार्ट किया मैंने, पाथ मैं भेज देता हूँ यहाँ पर, लास्ट में रिटर्न कर दूंगा सिंपल जो रिजल्ट मैंने स्टोर किया होगा, रिजल्ट ही में डालेंगे ना पाथ को, ठीक है। अब अपना लिख देता हूँ मैं बुलियन डीएफएस स्ट्रिंग, ठीक है, क्या था, फ्रॉम एयरपोर्ट है ना, फ्रॉम एयरपोर्ट है, ठीक है। क्वेश्चन में एयरपोर्ट दे रखा है, आप सिटी भी लिख सकते हो जो आपका मन है, फ्रॉम एयरपोर्ट। और मैं क्या भेज रहा हूँ, वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग भेज रहा हूँ एंड पाथ नाम है ना उसका, बढ़िया। तो ठीक है, अभी मैं फ्रॉम एयरपोर्ट पर हूँ तो पाथ में उसको डाल देते हैं, path dot push underscore back from airport, ठीक है। अभी मैंने यहाँ से स्टार्ट किया है। अब देखो मैं यहीं पर चेक कर लेता हूँ कि अगर पाथ का साइज बराबर हो जाता है num of tickets plus one के, ये मैंने आपको समझा दिया था क्यों, तो मैं रिटर्न ट्रू कर दूंगा कि भाई काम हो गया। रिटर्न करने से पहले रिजल्ट में स्टोर कर लो कि भाई हम मुझे अपना आंसर मिल चुका है, रिजल्ट में पाथ स्टोर कर दिया। यहाँ तक क्लियर है। इसके बाद बड़ा सिंपल है, अपना नेबर पे इटरेट मारो, ठीक है, vector of string and neighbours is equal to A D J of किसके नेबर्स, फ्रॉम एयरपोर्ट, यहाँ से जहाँ जहाँ जा सकते हैं। यहाँ तक क्लियर है। इटरेट मारो इस पर, int i is equal to zero, i is less than neighbours dot size i plus plus. यहाँ तक क्लियर है। तो निकाल लेते हैं कौन है भाई, टू एयरपोर्ट, टू एयरपोर्ट है ना, टू एयरपोर्ट कौन है भाई, नेबर्स का आईथ इंडेक्स पे जो बंदा है। यहाँ तक तो सब सिंपल लग रहा होगा, ठीक है, बट साइकिल से कर दो, साइकिल से बचने के लिए रिमूव कर दो, रिमूव कर दो अभी के लिए, इस अभी अभी एक्सप्लोर करने वाले हो तो अभी के लिए उसको रिमूव कर दो, ठीक है। तो रिमूव अब एक्सप्लोर करते हैं, रिमूव तो कर, रिमूव यहाँ पर करते हैं, तो रिमूव कैसे करेंगे ध्यान देना।
नेबर्स डॉट इरेज, ठीक है, नेबर्स डॉट बिगिन से प्लस आईथ इंडेक्स पे जो बंदा होगा उसको इरेज करना है। बढ़िया, अब एक्सप्लोर कर लो आराम से, ठीक है। कौन है भाई? टू एयरपोर्ट है, इस पर एक्सप्लोर करना है और पाथ तो भेजता ही जा रहा हूँ। अगर वहाँ से ट्रू आ गया, is equal to is equal to true कि भाई आंसर मिल चुका है, तो भाई यहाँ से ही रिटर्न ट्रू कर दो, दैट्स इट, ठीक है। और अगर नहीं आता आंसर तो भाई वापस से पुश बैक करना पड़ेगा, तो नेबर्स डॉट इंसर्ट, ठीक है, कहाँ पर इंसर्ट करना है? Neighbours dot begin plus ith position पर। किसको इंसर्ट करना है भाई? टू एयरपोर्ट को इंसर्ट करना है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब लास्ट में अगर ये पूरे फॉर लूप चल गया और एक बार भी मैं रिटर्न नहीं कर पाया ट्रू, मतलब मिला ही नहीं मुझे आंसर, ठीक है, अगर मिला ही नहीं तो मैं पाथ से पॉप अंडरस्कोर बैक कर लूँगा, क्योंकि याद करो यहाँ पर पाथ में पुश किया था इसको, इसी को अंडू कर दिया कि भाई मतलब वो करेक्ट, अ, पाथ मुझे नहीं मिल रहा था तो वहाँ से हटा दिया और रिटर्न लास्ट में फॉल्स कर दिया। जल्दी से सबमिट करके देखते हैं, लेट्स सी, पहले एग्जाम्पल test cases देख लेते हैं। It should pass all the example test cases. Yes, submit करके देखते हैं। Hopefully we should be able to pass all the test cases. Indeed yes, we have solve this question. कोई भी डाउट होता है please raise in the comment section, I try to help you out. See you guys in the next video. Thank you.